सो, आप देख सकते हो मेरा तीन डिफरेंट तरह का स्क्रीन है, एक जिस पे यूट्यूब है, दूसरा जिस पे मेरा ये फाइल खुला है एंड तीसरा जो कि मेरा पूरी तरह से ब्लैंक है। सो, ये आप कैसे रख सकते हो। सो, आज के वीडियो में मैं इसी के बारे में बताने वाला हूं कि आप अपने laptop या पीसी पे multiple desktop एक साथ कैसे हैंडल कर सकते हो। सो multiple desktop का मतलब है कि आपका डिफरेंट डिफरेंट आपका डेस्कटॉप का स्क्रीन रहने वाला है।
Oh no!
सपोज करो कि आप भुवन का कोई वीडियो देख रहे हो एंड सडनली पेरेंट्स आ जाते हैं रूम में। सो, आप क्या करोगे? सो मोस्ट ऑफ द लोग जो करेंगे वो है वीडियो को मिनिमाइज कर देंगे या डेस्कटॉप पे लेकर चले जाएंगे। तो लोग तो मिनिमाइज करेंगे बट मैं तो सीधा डेस्कटॉप ही चेंज कर दूंगा। सो, अगर आपको समझ में नहीं आया कि मैंने अभी क्या किया तो चलो मैं एक बार फिर से दिखाता हूँ। सो, ये रहा मेरा पिछला डेस्कटॉप जिसपे कि यूट्यूब चल रहा है। सो, आप यहाँ पर देख सकते हो कि नीचे टास्क बार में कोई भी सॉफ्टवेयर ऑन नहीं है एक्सेप्ट मेरा गूगल क्रोम और मेरा साउंड रिकॉर्डर। अगर मैं अपने दूसरे विंडो को दिखाऊं तो सो यहाँ पे मेरा फाइल एक्सप्लोरर, मेरा वर्ड और मेरा एक क्रोम भी खुला हुआ है। सो, जैसा कि आप लोग जानते हो टास्क बार में वो सारा सॉफ्टवेयर शो होता है जो सॉफ्टवेयर आपके laptop में प्रेजेंटली रनिंग है। अगर कोई भी चेक करेगा तो वो टास्क बार ही चेक करेगा कि आप क्या यूज कर रहे हो, बट मेरे टास्क बार में तो कुछ प्रेजेंट ही नहीं है। सो दैट्स वाई ये डिफरेंट है मिनिमाइज करने से। तो मैंने आपको पहले एक बार बताया था कि नीचे में यहाँ पर एक task view नाम का ऑप्शन होता है। तो अगर आप task view को क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर कुछ रीसेंट फाइल्स दिखाता है जो कि आपका लास्ट laptop में ओपन हुआ था एंड साथ में ऊपर में कुछ डेस्कटॉप का ऑप्शन रहता है। सो ये जो डेस्कटॉप है यही बेसिकली multiple desktop का काम करता है। सो आप देख सकते हो मेरे फर्स्ट वाले डेस्कटॉप पे यहाँ पे यूट्यूब खुला हुआ है प्लस मेरा एक साउंड रिकॉर्डर खुला है। अगर आप सेकंड वाले डेस्कटॉप पे देखोगे तो सेकंड वाले डेस्कटॉप पे मेरा ये तीन चीज खुला है एंड थर्ड वाला डेस्कटॉप मेरा पूरी तरह से क्लीन है। आपका ये क्वेश्चन होगा कि मैंने इतने जल्दी इसे चेंज कैसे कर दिया। सो एक्चुअली उसका शॉर्टकट है आपका ये फोर फिंगर्स। किसी भी डेस्कटॉप को खोलने के बाद आपको इस फोर फिंगर्स को अपने ट्रैक पैड पे रखना है एंड आपको लेफ्ट या राइट को स्वाइप करना है। आप जैसे ही स्वाइप करोगे आपका सीधा डेस्कटॉप ही चेंज हो जाएगा। सो आप पिछले वाले डेस्कटॉप पे जो भी सॉफ्टवेयर यूज कर रहे थे उसका यहाँ पे कोई भी सिग्निफिकेंस नहीं है। एंड ये फीचर काम कब आता है, तो एक तो मैंने अभी ड्रामेटिक वे में आपको दिखाया कि कब काम आता है एंड सेकंड जो काम आता है वो है अगर आप बहुत सारे सॉफ्टवेयर को एक साथ यूज कर रहे हो तो अगर आप multiple desktop पे अपने सॉफ्टवेयर को डाल के रखोगे तो उस केस में काफी हेल्प होता है अगर आप सॉफ्टवेयर को यूज कर रहे हो तो। बट क्वेश्चन ये अराइज होता है कि आप कैसे डाल सकते हो। तो करना आपको कुछ नहीं है, आपको डिफरेंट डेस्कटॉप को खोलना है एंड उस डेस्कटॉप पे आप जो भी सॉफ्टवेयर चाहते हो आप उस डेस्कटॉप पे जाकर खोल सकते हो। जैसे मैं इस पे एक फाइल एक्सप्लोरर और एक अलार्म्स एंड क्लॉक्स खोल देता हूं। सो ये मेरा इस डेस्कटॉप पे खुला हुआ है। सो दूसरे डेस्कटॉप पर जाकर दूसरे सॉफ्टवेयर को खोला जा सकता है। जैसे मैं इस पे आकर मैं कैलकुलेटर खोल देता हूं।
सो, ये अलग अलग डेस्कटॉप पे आप अलग अलग सॉफ्टवेयर को यूज कर सकते हो। बट यस, इसमें एक लिमिटेशन है कि अगर आप दो डिफरेंट डेस्कटॉप पे अगर सेम विंडो खोलने की कोशिश करोगे then may be वो दोनों एक साथ मर्ज हो जाए आकर, but most of the cases में आपका डिफरेंट डिफरेंट जो विंडो है वो अलग अलग डेस्कटॉप पे खुल जाता है। सो, इसके कारण काफ़ी हेल्प होता है अगर आप अलग अलग जगह पर खोलना चाहते हो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ तो। एंड सबसे इंपॉर्टेंट, इसे नेविगेट करना बहुत ज़्यादा ईजी है। नेविगेट करने के लिए सीधा आपको अपने फिंगर को ट्रैक पैड पे ले जाकर लेफ्ट साइड या राइट साइड आपको स्वाइप करना है। सो ये सीधा आपका चेंज हो जाएगा। पर इसका एक शॉर्टकट भी है जिसमें कि आपको विंडोज प्लस कंट्रोल एंड साथ में आपको लेफ्ट एरो की और राइट एरो की को प्रेस करना रहता है, तो इससे आपका डेस्कटॉप स्वाइप हो जाएगा। अगर आप चाहो तो आप multiple desktop भी डाल सकते हो, बाय डिफॉल्ट तीन रहता है, बट आप चाहो तो इसमें multiple desktop को भी डाल सकते हो एंड बाद में आप इसे क्रॉस करके हटा भी सकते हो। सो ये windows 10 का एक बहुत ही यूनिक फीचर है जो आपको जानना चाहिए बिकॉज मैं इसे बहुत ज्यादा यूज करता हूं। सो इस लेसन के लिए बस इतना ही। So that's it. So see you guys in next video. So तब तक के लिए बाय बाय।